असलाम अलेकुम एवरिवन वेलकम और वेलकम बैक टू समीनास किचन तो गाईज में आज आपके साथ एक बहुत ही टेस्टी रेसिपी शेयर करने जारे लिए हूँ बहुत ही इजी तरीके से और आज की रेसिपी में हम आईल का थोड़ा भी इस्तमाल नहीं करने वाले हैं विद्वाट आईल में आज आपको सुर्मय की फिश करी कैसे बनाना है वो बना के बता रही हूँ तो आप ज़रूर ये रेसिपी ट्राइब कीजिए और गाईज अगर आपको मेरे रेसिपी पसंद आ रहे है तो प्लीज मेरे चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए तो चलिए हम देखते हैं हमें इनके लिए किन किन चीजों की ज़रूत हैं आईए तो चलिए हम बनाते हैं फिश करी तो इसके लिए मैंने लिए हैं ये सुर्माई फिश ये इसको मैंने नंबक के पानी से क्लीन डू के लिया है इस तरह से प्लीस है उसके देख सकते हैं मैंने लिया है ये हाफ नारियल है बारिक स्लाइस करके लिया है मैंने देन ये हाफ इंच जिंजर है देन ये गार्लिक है तीन पीस अफ गार्लिक और ये एक ओनियन है मेडियम साइज ओनियन उसका मैंने बैसे स्लाइस करके कट कर लिया है और ये द्धनिया है एको थे रभाल मिर्च मंच ये तेकी नहीं होती है बस कलर के लिए होती है तो हैं मैंने 5-6 लिय हैं देने धने हैं चार टेबल स्पून धने है देन इमली है दो टेबल स्पून ये हाफ टेबल स्पून हल्दी है ये एक टेबल स्पून अफ लाल मिर्च है ये तीखी लाल मिर्च है और ये टू और त्री कोकम है और salt as per test तो हमें इतनी ही चीजों की जोरत है और हमारी कड़ी रेडी हो जाएगी बहुत जिल्दी रेडी होती है अब हमें इस सब चीजों को grind कर लेंगे एक साथ और पानी डाल के उसकी स्मूध पेस्ट बना लेंगे हम सारी चीजे में एक साथ ही डाल रही हूं आप नारेल खीश के भी ले सकते हो बट मैंने स्लाइस करके लिया है जादे मसाले भी लगते नहीं है इस करी में बहुत टेस्टी बनती है सब अड़ कर लिया है अब मैं उसको पानी डाल के स्मूध पेस्ट बना के ले लिया है मैंने देखे इस तरह से इतनी स्मूध पेस्ट करनी है हमें अब हम एक पैन में उसको एर कर लेंगे देखे मैंने पैन में थोड़ा भी ओईल नहीं एर किया है मैंने यह बैटर डाल दिया है अब हम उसमें पानी मिक्स करेंगे जितनी कॉंटिटी हमें चाहिए उतनी जादी ठीक भी नहीं रखनी है उसको अच्छे से पकाएंगे हम दस मिनिट इसको पकाएंगे मीडियम फ्लेम पे होगे है दस मिनिट अब देखो हमारी कड़ी का टेक्शर आप देख सकते हो और फिर हम उसमें अब हमारी फीश आड करेंगे और फिश आड करने के बाद हमें उसको बॉइल आने तक पकाना है और अब मैं सॉल्ट आड कर रही हूं हमें सबसे एंड में नमक आड करना है कड़ी में देखे हमारी फिश कड़ी और मैंने कोकम भी आड किया था वह शूट करना में भूल गई तो आप कोकम भी बीच में आड कर दीजिए और हम कोरियंडर लीव्स दाल रहे है उपर से बॉइल हो चुका है देखे बॉइल भी आ चुका है करी में हमारी करी रेडी हो चुकी है तो अब चलिए देखे हमारी करी हो चुके है रेडी मैं आपको सर्फ करके बताती हूं देखे इसमें हमने ऑईल का थोड़ा भी इस्तमाल नहीं गिया है और हमारी पड़ी का टेक्स्चर देखी हम करी को स्टीम राइस के साथ एंजोई करेंगे यह स्टीम राइस है और यह चावल की रोटी है यह हमारी पूरी सुर्मै ठाली रेडी हो चुकी है बहुत टेस्टी बनती है तो आप लोग प्लीज इसको ट्राइ कीजिए घर पे बनाएए आप सुर्मै के जगा पे कोई और दूसरी फिश भी यूज़ कर सकते हो देखें हमारी फिश करी का टेक्शर यह सुर्मै फ्राइ है रवा फ्राइ की है मैंने और यह चावल की रोटी है तो इस तरह से हमारी एडिश रेडी हो चुकी है हुआ है